नमस्कार, UP Tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं पंडित Praveen Mishra. क्या कहती है आपकी राशि, आज का दिन कैसा होगा आपके लिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों की। मेष राशि का स्वामी मंगल आपको आज ये संकेत दे रहा है कि यदि आप कोई नई एक्टिविटी करना चाहते हैं, कोई नया रिसर्च करना चाहते हैं, कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, तो नए काम को शुरू करने के लिए, नई एक्टिविटी को शुरू करने के लिए आज का दिन उतना महत्वपूर्ण नहीं है। यानी आज का दिन टाल दीजिए, कम से कम दो दिन टाल दें, उसके बाद नया कार्य शुरू करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का दिन प्लानिंग करने का है, जो भी आप करना चाहते हैं उसकी अच्छे तरीके से प्लानिंग करिए तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। दूसरा, जो मेष राशि के लोग हैं उनको सलाह ये है कि आज गरीबों को खाने पीने की चीज़ें अवश्य दान करिए। बारी आ गई है वृष राशि वालों की। वृष राशि वालों के लिए ग्रह आज ये संकेत दे रहे हैं कि वृष राशि वाले आज किसी से बातचीत करते समय क्रोध ना दिखाएं। गुस्सा आपके काम आज बिगाड़ सकता है, इसलिए क्रोध ना करें, धैर्य रखेंगे तो अच्छा रहेगा। दूसरा, वृष राशि के लोगों को सलाह ये है, जो लोग जॉब करते हैं अपना कार्य धैर्य से आराम से करते रहिए, अपने फोकस को कार्य से हटने ना दें। यानी यदि मन काम से हटेगा तो आपका काम बिगड़ सकता है, इसलिए काम में मन लगा करके रखिए। और आप आज गरीबों को कम से कम एक किलो सफ़ेद चीज़ों का दान करिए, जैसे चावल है, चीनी है, दूध है, इसका दान करिए तो आपके जीवन में जो परेशानी है वो सब दूर हो जाएंगी। बारी आ गई अब मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों को सलाह यह है कि अपनी सेहत का ख्याल रखें। मन में बेवजह की टेंशन लेकर के चलेंगे तो आपकी सेहत और बिगड़ जाएगी। तो आप जो भी कार्य कर रहे हैं वो करिए, लेकिन अपनी सेहत को ध्यान में रख करके करिए, अपने खान पान को ठीक रखिए। दूसरा, मिथुन राशि वाले जो लोग हैं वो अपने खर्चों को बहुत ज़्यादा बढ़ने ना दें। जो पैसा आपके पास है उसको बचाने का प्रयास करिए तो अच्छा रहेगा। आपके लिए सलाह ये है कि आज किसी गरीब को हरे फल का दान करें तो बहुत अच्छा रहेगा। बारी आ गई अब कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन अनुकूल है। आप जो फैसला करना चाहते हैं कर सकते हैं। यदि कहीं घूमने जाना चाहते हैं उसके लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। आप यदि बड़े फैसले करना चाहते हैं तो आज ले सकते हैं। कोशिश करिए कि आज किसी गरीब को एक किलो दूध का दान करें तो आपका दिन और अच्छा बीतेगा, परेशानियां दूर होंगी। बारी आ गई अब सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों के लिए आज अपने डे टू डे कार्यों में समय लगाना होगा। आलस्य की वजह से आज कोई भी काम ना छोड़ें। और हाँ, यदि आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है तो उन लोगों से बात करिए, हो सकता है आज आपका पैसा मिल जाए।
सिंह राशि वालों के लिए उपाय ये है कि किसी गरीब को खाने पीने की चीज़ें दान करें। जैसे आप उनको पूड़ी सब्जी खिला सकते हैं, चावल दाल खिला सकते हैं, कुछ नहीं तो ब्रेड दे दीजिए, बिस्किट का पैकेट दे दीजिए, तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, आपकी टेंशन दूर होगी। बारी आ गई अब कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों के लिए ग्रह ये संकेत दे रहे हैं कि आज आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। बस आप अपने कार्य में अपना फोकस बनाए रखें और हाँ, अपने समय का सदुपयोग करिए। ये टाइम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस महत्वपूर्ण समय का अच्छे तरीके से उपयोग करिए। आगे आने वाला समय आपके लिए बहुत शुभ है। आज आपके लिए उपाय है क्या है कि आज आप किसी गरीब को खाने पीने के लिए फल दान करें। कोई भी ऋतु फल आप दान कर सकते हैं। आप केला दान कर दीजिए, आम दान कर दीजिए, सेब दान कर दीजिए, जो आपके बजट में हो दान करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। बारी आ गई अब तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों के लिए ग्रह ये संकेत दे रहे हैं कि आज अपने मान सम्मान को लेकर के बहुत अलर्ट रहें। कोई भी ऐसी बात अपने मुख से ना निकालें कि जिससे आपके मान सम्मान पर असर पड़े। दूसरी बात, आप जो कार्य करते हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी, बस जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें। उपाय क्या करना है आपके लिए कि आज जो तुला राशि के लोग हैं वो किसी व्यक्ति को, किसी गरीब को एक किलो चावल का दान करें तो आपके लिए शुभ रहेगा, आपकी परेशानियां दूर होंगी। बारी आ गई अब वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों के लिए सलाह यह है कि क्रोध आपके काम पर आज असर डाल सकता है, इसलिए गुस्सा ना दिखाएं। खासकर जो आपसे छोटे लोग हैं या जो छोटे कर्मचारी हैं, यदि आप ऑफिस में कार्य करते हैं तो छोटे कर्मचारियों पर, अपनी उम्र से छोटे लोगों पर किसी तरीके का क्रोध ना करें। दूसरा, वृश्चिक राशि वाले अपने परिवार के साथ वक्त बिताएं, अपने परिवार को थोड़ा और समय दें। उपाय क्या करना है आपको कि आज किसी को लाल फल दान करिए। लाल फल में क्या आ जाता है, सेब आ जाता है लाल फल में, या लाल रंग का कोई और फल आप देख लीजिए बाज़ार में मिल जाएगा, तो लाल रंग का फल आज किसी गरीब को दान करेंगे तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, आपकी टेंशन दूर होगी। बारी आ गई अब धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन अनुकूल है। मित्रों से आपको मदद मिलेगी। मन में किसी प्रकार की शक की भावना ना रखें, खासकर अपने परिवार वालों पर शक करेंगे तो उससे आपकी चिंता और बढ़ेगी। तो अपने मन को बिल्कुल फ्री मन से, पॉजिटिव सोच के साथ काम करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। धनु राशि वालों के लिए सलाह यह है कि आज गरीबों को पीली चीज़ें दान करें। आप चाहें तो चावल में हल्दी डाल करके खिचड़ी बनवाइए, पीली खिचड़ी बनेगी और गरीबों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा बांट दीजिए तो आपके लिए शुभ रहेगा।
अब बात करते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों के लिए आज का दिन अनुकूल है, आपके काम बनेंगे। बस आप अपने काम में अपना मन लगाए रखिए, अपने मन को भटकने ना दें। और हाँ, परिवार वालों से आज आपको सहयोग मिलेगा, लेकिन आपका रवैया परिवार वालों के प्रति अच्छा होना चाहिए। अपने मन के भाव आज किसी से व्यक्त ना करें। जो आपके मन की बात है अपने मन में ही रखिए, व्यक्त करेंगे तो हो सकता है कि टेंशन का माहौल क्रिएट हो जाए, इसलिए अपने मन में ही रखिए। और दूसरा, आज आपको दान क्या करना है? आज आप बुजुर्ग गरीबों को, ऐसे गरीब जिनकी उम्र 60 से ज़्यादा है, ऐसे कम से कम 2 गरीबों को भरपेट भोजन कराएं तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, आपके जीवन से परेशानियां दूर होंगी। बारी आ गई अब कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों के लिए ग्रह ये संकेत दे रहे हैं कि आज आपको धन लाभ होगा, पैसा आपके पास आएगा। यदि आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है तो वो भी आपको मिल सकता है। कुंभ राशि वाले ऐसे लोग जो लोग शिक्षा से जुड़े हुए हैं, जो लोग वकालत पेशे से जुड़े हुए हैं, उनको भी आज विशेष रूप से लाभ हो सकता है। उपाय क्या करना है कुंभ राशि वालों को? कुंभ राशि वाले लोग आज क्या करें कि आज किसी गरीब को आप फल दान करिए। कौन से फल दान कर सकते हैं? कोशिश करिए कि जो फल हो वो हरे रंग का हो, तो हरे रंग की नाशपाती आप दान कर सकते हैं, या हरे रंग के अंगूर, या कोई भी और जो ऋतु फल आपको मिल जाए हरे कलर का, जैसे अमरूद आ गया है तो अमरूद का भी आप दान करेंगे तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। बारी आ गई अब मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों के लिए ग्रह ये संकेत दे रहे हैं कि आलस्य आपके कार्य आज बिगाड़ सकता है, तो आलस्य बिल्कुल ना करें, समय पर अपने कार्य शुरू करिए और यदि आपने किसी से कोई वादा किया है तो उसे समय पर निभाने की कोशिश करिए। जो आप करना चाहते हैं वही कहिए, कोई ऐसी बात न कहें जो आप खुद अंदर से नहीं करना चाहते हैं। दूसरा, मिथुन, मीन राशि के जो लोग हैं वो किसी को बेवजह सलाह ना दें। यदि आपसे कोई सलाह मांग रहा है तभी आज आपको सलाह देना है। आपका दिन अनुकूल है, शाम तक आपको धन लाभ हो सकता है। उपाय क्या करना है? आज मीन राशि के लोग पीले फल का दान करें, जैसे केला होता है पीला फल, पीले रंग के आम होते हैं, उनका दान कर दीजिए। और कोई पीला फल आपको बाज़ार में मिल जाए तो अवश्य दान करिए, उससे आपके जीवन की परेशानियां दूर होंगी। तो UP Tak में आज बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे और बताएंगे आपका राशिफल। तो UP Tak को सब्सक्राइब अवश्य करिए। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।